नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन जब तक आप देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में चूजे निकालने वाली मशीन यानी इनक्यूबेटर का इस्तेमाल नहीं करोगे, तब तक आप इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर नहीं पाओगे। क्योंकि जब तक इनक्यूबेटर आपके हाथों में नहीं पहुंचेगा तो आप बहुत बड़े पैमाने पर चूज़ों की प्राप्ति कर नहीं पाओगे। और जब तक घर पर सस्ते चूज़े तैयार नहीं होंगे, जब तक घर पे तंदुरुस्त चूज़े तैयार नहीं होंगे, तब तक आप इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर नहीं पाओगे। आपको तो देसी मुर्गी पालन करना है, इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा भी प्राप्त करना है। आपको चूजे निकालने वाली मशीन खरीदने से भी परहेज नहीं है, लेकिन इस चूजे निकालने वाली मशीन के माध्यम से जो चूजे निकलेंगे तो उनको फीड क्या देना चाहिए, क्योंकि इनको संभालना मुश्किलों भरा साबित हो सकता है। तो इस समस्या को जड़ से खत्म करने के लिए मैंने ये सीरीज चालू की है, जहां पर एक से पंद्रह दिनों तक क्या फीड देना चाहिए पार्ट वन में बताया। वीडियो नंबर दो पार्ट टू में मैंने पंद्रह से लेकर तीस दिनों के दरमियान किस तरह से देसी मुर्गियों के चूजों को फीड देना है इसकी जानकारी आपको दी। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पार्ट थ्री में कि इकतीस से लेकर साठ दिनों के दरमियान जब हमारे चूजे दूसरे माह में प्रवेश करते हैं तो दूसरा माह खत्म होने तक उनको किस प्रकार से फीड देना चाहिए, और साथ ही साथ यह फीड देते हुए फीड कौन सा देना चाहिए, कितना देना चाहिए, कितनी मात्रा का इस्तेमाल करना चाहिए, सभी जानकारी दूंगा।
इसलिए यदि आप यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लेंगे तो आप सही तरीके से छोटे छोटे चूज़ों का पालन पोषण करके उनको बड़ा कर पाओगे और बड़ा करने में यदि आपको सफलता मिल गई तो आपकी आमदनी दिन दुगनी रात चौगनी प्रोग्रेस से बढ़ पाएगी। क्या आपको देसी मुर्गी पालन करना है? क्या आपको देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है? अगर हाँ तो जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ शुरुआत से लेकर अंत तक। जब पसंद आ जाए तब जरूर लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक जरूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए कृपया लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर मैं अनुरोध करता हूं। दोस्तों, आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब किस प्रकार से करना है, कुछ भी नहीं करना है। इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का और इस व्यवसाय में संभावना असीमित है। इस व्यवसाय के माध्यम से आप आसानी से लाखों का मुनाफा भी प्राप्त कर सकते हो। आपकी समस्याओं को कम करने के लिए मैंने दोस्तों इंडियन मुर्गी पालन नाम से व्हाट्सएप ग्रुप भी तैयार कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर मुफ्त में आप इस व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ जाइए और पूरे भारतवर्ष में अपनी पहचान यहाँ पर बढ़ा लीजिए। तो देखिए दोस्तों, फिर 31 से लेकर 60 दिनों के दरमियान पहले देखते हैं कि मुर्गियों को, चूज़ों को यहाँ पर फीड कितना लग सकता है। जब तक कितना फीड लगेगा यह समझ में नहीं आएगा तब तक हम प्रॉपरली इनका फीड मैनेजमेंट कर नहीं पाएंगे। औसतन ऐसा माना जाता है 31 से लेकर 60 दिनों के दरमियान शुरुआती तौर में मुर्गियों के चूज़ों को 20 ग्राम फीड प्रतिदिन लगता है और माह खत्म होने तक 40 ग्राम प्रतिदिन लगता है, यानी कि औसतन 30 ग्राम प्रति मुर्गी प्रतिदिन वहां पर फीड कंज्यूम करती है। मैं छोटे चूज़ों की बात कर रहा हूं, दूसरे माह की। इस हिसाब से एक छोटा चूजा दूसरे माह की शुरुआत से लेकर दूसरा माह खत्म होने तक 900 ग्राम के करीब करीब फीड खा लेता है, यानी कि 800 ग्राम से लेकर 1000 ग्राम, यानी ज़्यादा से ज़्यादा 1 किलो तक। यानी फिर 1 किलो फीड हमारे एक मुर्गी के चूजे को दूसरे माह में लग जाता है दोस्तों। फिर ऐसी परिस्थितियों में दूसरे माह में क्या देना चाहिए, कितना देना चाहिए, किस प्रकार से देना चाहिए ताकि फीड का खर्चा भी घटे और हमारे छोटे छोटे चूज़ों का सही तरीके से पालन पोषण भी यहाँ पर हो जाए। तो देखिए दोस्तों, दो तरीके से मैं आपको मेथड बताऊंगा। जो, वो जो दो मेथड होंगे उसमें से जो मेथड आपको ठीक लगे उसका इस्तेमाल कर दीजिए। मेथड नंबर एक, तो यहाँ पर क्या करना है, अगर पहले माह में चूज़ों की बढ़ोतरी ठीक ठाक नहीं हुई है तो ऐसी परिस्थितियों में हमें क्या करना है कि जो कुल हम फीड वहाँ पर ले रहे हैं उसमें से 50% स्टार्टर का इस्तेमाल करना है। दोस्तों स्टार्टर मार्केट में आपको मिल जाएगा, लग तकरीबन 30 से लेकर 35 किलो किलो के रुपये के दरमियान यहाँ पर मिल जाएगा।
तो यह बात हो गई दोस्तों कि वह स्टार्टर कितना लेना है। तो स्टार्टर लेना है दोस्तों आपको 50 प्रतिशत, यानी 10 किलो फीड ले रहे हो तो उसमें 5 किलो स्टार्टर होना चाहिए। उसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों यहाँ पर कि जो 5 किलो दूसरा फीड दे रहे हैं उसमें आप गेहूं, ज्वार, मकाई, बाजरा, चावल इनका भी दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हो। चक्की के नीचे के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हो, वेस्टेज मछली का भी इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनका इस्तेमाल कर दीजिए। तीस दिन हो गया और इकतीस दिन डायरेक्टली आपने पूरा फीड मेथड बदल दिया तो उसकी दिक्कत छोटे छोटे चूज़ों पर आ सकती है। इस हिसाब से देखिए दोस्तों, आपको इस हिसाब से थोड़ा थोड़ा करते करते हुए आगे बढ़ना है दोस्तों। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आपको जाननी होगी कि इस प्रकार से आगे बढ़ते हुए 50 प्रतिशत आपने स्टार्टर इस्तेमाल किया और 50 प्रतिशत तक दूसरा फीड इस्तेमाल किया। लेकिन दोस्तों अगर सर्दी का मौसम है, अगर बरसात का मौसम है, ऐसे में गीलापन मौसम में ज़्यादा होता है, तो ऐसी परिस्थितियों में आपको इस्तेमाल किसका करना है दोस्तों, सूखा फीड देना है। यानी गेहूं, जाव, गेहूं, चावल, ज्वार, मकाई, बाजरा इनका इस्तेमाल और चक्की के आटे का इस्तेमाल बढ़ाना है। और जब आप गर्मियों के मौसम में जाओगे तो तब आपको क्या करना है कि वहाँ पर गीलापन यानी कि सब्जी, तरकारी, जो मेथी घास, दशरथ घास होती है, नेपियर घास, इनका इस्तेमाल आप वहाँ पर कर सकते हो। तो इस प्रकार से फीड मेथड का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। अभी जो फिलहाल टमाटर बहुत सस्ते हैं तो उनका भी इस्तेमाल आप कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है। तो इस हिसाब से अगर आपके छोटे छोटे चूज़े पहले माह में ठीक ठाक नहीं बड़े होंगे तो इस प्रकार से इस्तेमाल कीजिए। अगर आपके चूज़े पहले माह में बहुत बेहतर बढ़ चुके हैं, बहुत अच्छी साइज़ है, तो आप क्या कीजिए, तैंतीस प्रतिशत तक स्टार्टर का इस्तेमाल कीजिए और सड़सठ प्रतिशत तक दोस्तों ये दूसरा महीने जो बताया उनका इस्तेमाल कीजिए। दूसरे माह में याद से सहजल का पौधा जो होता है उसमें सहजल की पत्तियाँ, फलियाँ, इनका भी इस्तेमाल कर लीजिए। यह भी सबसे महत्वपूर्ण किस्सा साबित हो सकता है। तो इस प्रकार से फीड मैनेजमेंट रखी जाए। अभी आप कहोगे सर आप ही बताइए ना कि दोनों में से कौन से बेहतर है। तो देखिए दोस्तों, मैं जो इस्तेमाल करता हूँ तरीका, तो उस हिसाब से मैं जो कुल फीड देता हूँ उसमें से आधा दूसरे माह में स्टार्टर इस्तेमाल करता हूँ और आधा फीड मैं मौसम के हिसाब से दिए देता हूँ। मौसम गीला है तो सूखा फीड देता हूँ, मौसम सूखा है तो गीला फीड देता हूँ। और ये मेरा फार्मूला बहुत इंटैक्ट है, बहुत कामयाब है दोस्तों। इसी फार्मूले का इस्तेमाल करके आप सौ प्रतिशत यहाँ पर आगे बढ़ सकते हो। तो देखिए दोस्तों, ये सिंपल सा फार्मूला एक इकतीस से लेकर साठ दिनों में यदि आप अपनाओगे तो आपके फार्म का फीड का खर्चा बढ़ेगा नहीं और आपका फार्म दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस से आगे बढ़ पाएगा। लेकिन दूसरे माह में गोबर के खाद का इस्तेमाल करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका इस्तेमाल भी दूसरे माह में शुरू कर दीजिए। तो दोस्तों यह पूरा वीडियो था कि जिसमें मैंने कोशिश की कि आपकी जो दिक्कत थी, आपका जो डर था कि दूसरे माह में चूजे संभालते उनका फीड का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो मैंने फीड का खर्चा कम करने की यहाँ पर यथावत कोशिश की। अभी इसमें कोई दिक्कतें हो, समस्याएं है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर भेज सकते हो।
साथ ही साथ बहुत सारे किसान भाइयों को, मुर्गी पालक भाइयों को मेरी ट्रेनिंग चाहिए, मार्गदर्शन चाहिए। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको मार्गदर्शन देने के लिए तैयार हूँ, मैं आपको सिखाने के लिए, दिखाने के लिए भी तैयार हूँ, लेकिन इसके लिए आपको इंडियन मुर्गी पालन के साथ जुड़ना होगा। जुड़ने का तरीका आसान है, सिर्फ पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर आप हमसे जुड़ सकते हो। आ, इसके लिए आप कॉल कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर, वहाँ पर आपकी बातचीत मेरे साथ हो जाएंगी, मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा, उसके बाद जुड़ाव हमारा हो जाएगा। और आपको क्या करना है, जो कॉल आप करोगे तो दोपहर तीन से लेकर शाम आठ के दरमियान कर दीजिए। उसके पहले और उसके बाद में कॉल कृपया मत लगाइए, क्योंकि आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा तो आपको वहाँ पर थोड़ा गलत लग सकता है। तो दोस्तों, जिनको मेरे साथ रह के मेरा मार्गदर्शन पाके लाखों का मुनाफा कमाना है, उन सभी किसान भाइयों को और मुर्गी पालक भाइयों को आमंत्रित करता हूं मेरे साथ जुड़ने के लिए। और जिनको व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना है, उन्होंने डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को टच करके इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो जाए, ताकि आपको हर अपडेटेड जानकारी समय समय पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों, यह था पूरा वीडियो। इस वीडियो के बारे में और मुर्गी पालन के बारे में और कोई समस्याएं हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो, इसीलिए ज़रूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि दोस्तों, आप सभी को मैंने अपना माना है और मानता ही रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।